कि हलो बाक चुमाइब वीडियो से बात करेंगे निफ्टी 50 के बारे में आज था हमारा फस्ट ऑफ जेन्वरी 2024 और मार्केट ने जाते जाते यह निकि कि मार्केट एंड होते टाइम इतना बड़ा मुमेंट दिया ओ माइग जो आप देख सकते हैं यहां पर पूरा दिन मार्केट साइडवेस था एंड उसके बाद मार्केट ने एक अपसाइड मोमेंटम किया एक डाउनसाइड मोमेंटम था वह बहुत कम लोगों ने कैप्चर क कर रहे होते हैं खिर मार्किम हने अपने मेंबर को बताया कि क्या मुन आ सकता है अभी आपको मैं दिखा देता हूं सबसे पहले तो यह रहा हमारे टेलिग्रा ग्रोफ टाक से जाकें आपर एक इस्क्रिंशूट ब्लयका हो वो screenshot है यह timing देख सकते हो आप 2.50 ए 2.59 PM, 3.00 PM का जो हमारे ट्रेट रहता है आज था 21,830 के ऊपर हैं 21,815 के नीचे, ऊपर तो निकला नहीं लेकिन डाउन साइड अच्छा निकला, 815 के नीचे की अगर हम बात करें तो कितना बड़ा momentum आपको मिला है, just check this out, अभी तक का सबसे बड़ा one direction trade वो भी nifty के अंदर, ठीक है, 815 level कहीं यहाँ पर अगर आप notice करोगे, वहाँ से one direction में यह 680 आया है, यानि कि 680 से 780 उसके बाद और 35 point यानि कि 130 point plus का हमारा यह trade clear out आपको यहाँ पर देखने को मिला, हाला कि हमने अपने members को इस level के उपर यानि गी, 21,800 के उपर भी यहाँ पर trade plan करवाय था, जिसमें 30 point मिले, यह आपको बड़ा trade मिला, फिन nifty में हमने एक trade दिया था, बताऊंगा मैं फिन nifty में क्या trade था, हमारे members को जो मैंने दिया था, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आज का profit देख लेते हैं, क्योंकि market में सुबह उतना अच्छा moment नहीं था, दिखाऊंगा क्यों नहीं था, क्या नहीं था, लेकिन फिर भी कुछ profit बनाने में हमारे members, मतलब क्या बोलू, उसको कि हाँ उन्होंने मेनत की, सुबह और पैसा बना पाए, 4818, 2853, 4300, 122300, 1700, उसकाद मैंने आप लोग को बताए कि market में nifty bank upside की तरफ जा रहा है, लेकिन उसका premium आप देख सकते हैं कि downward direction में था, वो भी call side का premium, तो मैंने आप लोग को बताया था, कि premium अच्छे से movement नहीं आ रहा है, तो थोड़ा देख के trade करना, उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ 200 रुपए, 800 रुपए, 360 रुपए, 660 रुपए, उसके बाद यह हमारे members का छोटा-छोटा scalping करके around 2,000 कुछ रुपए, उसके बाद यह भाई का जिसका बड़ा profit ता शुरू में, उसने total 30,000, 30,000 रुपए भी खतम नहीं कि actually, और भी हाव के, फिन निफ्टी का हमारा ट्रेट था, जो हमने members को दिया था, एक बच के 35 मिनट पे 21,498 या फिर बोलू, 21,500 लेना था, जो प्रीमिम लेना था, वो लेना था, 146 का प्रीमिम और यह प्रीमिम 210 बीस तक गया है, आप चेक आउट कर लेना, इतना बड़ा ट् निफ्टी फटा, 40-50 पॉइंट, 1150, 400 का लॉस, 650 का लॉस, 1100, 1400, ओवरॉल सब प्रॉफिट में नजर आए हैं, और यह हमारा 3 पीम का बड़ा मुव, और यह जो भाईट ने टोटल सहते, 1500 पे क्लोजिंग किया है, और एक और हमारे भाई हैं, जो हमारे साथ 4 मन से जुड करना, यह हमारे एक और मेंबर हैं, जिन्होंने लास्ट, हमारा बीटी, यह अपना 3 पीम ट्रेंड लिया, और 5 एर प्लस का प्रॉफिट किया, तो देखो, यह सब दिखाने का मतलब यह है कि पैसा बन रहा है, आप बना पारे हैं, और नहीं बना पारे है, और यह बना पार यह दिन, वो मैं आपको बता देता हूँ, अगर मैं कल तक की बात करूँ, तो मैंने आपको क्या समझाया हुआ था, उसके उपर थोड़ा से बात करेंगे, उसके अकोर्डिंग जादा कुछ अपॉर्चनिटी तो बनी नहीं, लेट सी, एक मिनेट बताता हूँ, मैंने आप आपको यह trend line बताया हूँ था, important है, मैंने आपको यह 21,680 का level बताया था, मैंने आपको बोला था, 21,680, 21,780, जब तक इस range में market है, आप कुछ मत करो, ठीक है, तो हमारा market 21,780 के उपर जब निकला आए, तो 830, 835 का high मार आए, तो अगर आपने 21,780 के उपर trade बनाते, तो आपको यह पूरा area capture करने को मिलता, अगर आपने ऐसा किया, अगर आप मेरी वीडियो देखते हो, वीडियो के according आपको जाना था, तो market में यह जो sudden fall आए, यह unexpected fall है, किसी को इतना बड़ा fall की उम्मीद नहीं थी, पहली बात में clear cut कर देना चाता हूँ, मैं उसका कोई यह न मार्केट कहीं रुकना चाहिए था, लेकिन मार्केट कहां रुका आके, अपने एकदम low level पर रुका आके, जो बिलकुल भी अच्छा नहीं है, अगर हम मार्केट की बात करते हैं, तो हालाकि recovery भी अच्छी किया, 620 से 740 वापस से market इस range में आ गया, यह समझो, कि मार्केट कितना बड़ा move दिया है, last के 30 minute में, यहाँ पे 130 का point, फिर यहाँ पे 70 point का move, यानि कि 200 point से उपर का move दिया है, market ने just 30 minutes के अंदर हो, last के 5 minute तो आप देखी सकते हो, मतलब कितना जादा market अच्छा नहीं है, बहुत सारे लोग को लगता है कि मैं trade नहीं दे रहा हूँ, हमारे जो members हैं, उनको लगता है कि मैं trade नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, guys, trade नहीं बन रहा है, इसलिए trade नहीं दिया जा रहा है, मेरा सबसे पहले aim होता है, आप लोग को loss ना हो, second aim होता है, आप profit में close करो, third कहीं पर आप हमारा बनता है कि चलो, अगर थोड़ा बहुत loss होता है, तो उसको लेके market से exit हो जाओ, अगर मैं trade नहीं देता हूँ, that means market अच्छा नहीं है, जब market यहां अच्छा नहीं है, मैंने trade नहीं दिया, market यहां अच्छा हुआ, मैंने आपको nifty में भी trade दिया, 30 point का, मैंने fin nifty में भी trade दिया, 50 से 60 point का, मैंने bank nifty में भी trade दिया, 40 से 60 point का, और ये बड़ा मूव तो आप भोली जाओ, यहाँ पर तो कितना शांदर मूव आया है, वो आप देखी सकते हो, तो important है, इस market में सबर करना सीखो, सबर नहीं करोगे, market आपको खा जाएगा, आपका पूरा पैसा लेके जाएगा, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर ओवर तब ट्रेड करो, market पूरा 6 गंटे आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको 6 गंटे में से वो टाइम निकालना है, जब आप अपना पैसा बना सकते हो, बस आपको दिन के 20-25 मिन चाहिए, 4-5 मैक्स ट्रेट चाहिए, जहाँ पर आपका मस्त पैसा बन सकता है, लेकिन उस 20-25 म बन जाए, तो पैसे को बचाओ, और घर वापस निकल जाओ, अब बात करें, market की, तो आप यहाँ देख सकते हो, एक सेगंट, आपका सबसे पहला काम क्या है, टेलीग्राम पर जाओ, टेलीग्राम को जॉइन करो, वहाँ पर मैं आपको अगर कुछ सजेशन्स दे रहा हूँ, वो बहुत ही इंपोर्टेंट है, और आपको वो सुनने पड़ेंगे, देखो हमारी trend line के सारे ही, यह market उपर की तरह बढ़ करेंगे कल के लिए, वापस से market सेम range में है, वापस में बोलूँगा, अगर हमारा market 21680 के नीचे निकलता है, तो आपके target downside के रहने वाले हैं, क्या 21650, 21600, यह levels रहेंगे, अगर हम downside की बात करते हैं, अगर हम upside की बात कर रहें, तो again market को 27780 के उपर निकलने दो, उसके market सेम range में वापस आ गया है, पहले निकल जाता, तो बढ़िया रहता, लेकिन निकलने के बाद वापस से उस range में फस जाना is a different thing, तो हमें वो समझ नहीं पड़ेगी, market ने आज all time high बना, almost 2840 का, तो अगर हम 680 के उपर निकलते हैं, तो वापस से हम day I को attain करने की, या फिर all time पैसा दिक्कत वाला हो सकता है, इस चीज को ध्यान में रखते हुए, वापस से बोलूँगा कि जब तक ही range नहीं निकलती है, आप trade मत लेना, range निकलने के बाद आप trade लो, आपका पैसा बनने के चांस सबसे ज़्यादा होंगे, और try करो morning में trade लो, आज नहीं बना तो क्या point यह ना, कि लोग value कम करते हैं, सबसे बड़ा point यह है, इसलिए मैं सिर्फ अपने members को बाखी के trade देता हूँ, आपको मैं सिर्फ दो trade देता हूँ, अगर उसमें पैसा बनता है, तो आपके लिए बढ़िया, because मैं आपको सब कुछ नहीं बता सकता, telegram पर मैं आपको guide नहीं क करने वाला नहीं है, ठीक है, तो वीडियो को like कर दो, channel को subscribe कर लो, telegram को join कर लो, comment section में कुछ पूछना है, तो मेरे से पूछो, मैं sponsor आपको करके दूँगा, thank you so much, मिलते हैं आप लोगो कल, और सबसे important कल, fin nifty का expiry है, तो fin nifty का वीडियो भी आएगा, तो उसको भी आप देख लेना, thank you